पांच दिनों से आस लगा कर बैठी हुई है लेकिन अभी तक कुछ भी अता पतान ही है परिवार वालों का रो रोकर बेहत बुड़ा हाल है परिजनों ने पुलिस प्रिशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया है दरसलिया पूरा मामला पटना सिटी के महंदीगर थाना छेतर के काट के पूल के समीब का है जहां बताया जहाता है कि पिछले पात दिनों से देवा कुमार नामक युवक लापता और परिजनों थानी का चक्कर लगा रहे हैं आपको बता दे चक्कर लगाती हुई परिजन ठक चुके हैं परिजनों ने बताया कि पुलिस की लापरवाही के कारण अभी तक उनके बेटी का कोई सुराग नहीं मिला यहां तक कि परिजनों को भी जिस नंबर से कॉल आया था उसे लड़की को भी पकर कर पुलिस के हवाले कर दिया गया लेकिन पुलिस बिना कोई कारवाई किये ही उस लड़के को छोड़ दिया जुस कारण परिजनों में कोहरा मचा हुआ है लापता लड़के के पिरित मा नहीं बताया कि पुलिस कोई भी ठोस कदम नहीं उठा रही है जिसके कारण अभी तक उसके बेटे का कोई सुराग नहीं मिला अब देखना होगा कि इस लापरवाही के कारण पुलिस पदाधिकारी थाना द्वारा किये गई लापरवाह पर क्या ठोस कदम उठा पाती है या नहीं निदी सिंग के साथ टीम की रिपोर क्या मत्तब इस तरह का सब्सक्राइब कर दियें उसको असीम भी जामा करवा दियें को एकसर नहीं ले रहा है क्या कर रहा है कि ठीक है आप हमको नहीं खोजेंगे हम आपको खोजेंगे बोर रहा है कोई नहीं क्या करता था लड़का आपको एक सानी यitवर से आठ बजे से गाइब है उस दिन से कोई सुरा Takingी राथ को कॉल है है जिस लड़का усे तो उसको owait प्रचाप करणी सब्सक्राइब और सुनीन 2. MORना सभी श्काइब करेंगल सब्सक्राइब कर तो धुद एक मुटलोव दाओ आमेरा वसलिटेчес सब्सक्राइब कर दो सभी सब्सक्राइब शिर्सक्राइब टे से एक बढ़नें लिए काम करता था, 20-22 बड़स का है, पीता खाता भी थोड़ा सा था, दोस संगी के साथ ज्यादा, जो लड़का के फोन किया है ना, वही उसका जिगड़ी दोस था, जब सजय से चुटा है, सीवम नाम है, मीना बजार का, हम बड़ी बेहन है उसकी मोसेरी, काजल देवी,